स्टूडेंट्स, ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए हमें क्या चाहिए? पोटैटो, एक नाइफ चाहिए, poster colour, colour dish, brush और एक बाउल चाहिए जिसके अंदर फ्रेश वाटर हो। समझ में आया सबको? अंडरस्टैंड? गुड। अभी देखो करना क्या है हमें। सबसे पहले हमें पोटैटो और नाइफ का यूज़ करना है। पोटैटो को हम सेंटर में से कट करेंगे। कहाँ से कट करेंगे? समझ में आया? ये लो, कट हो गया, पोटैटो कट हो गया। अब देखो दोनों पार्ट्स को आपको डिफरेंट डिजाइन देना है, दोनों पार्ट्स को डिफरेंट डिजाइन देना है। समझ में आ गया? गुड। सबसे पहले हम कोई थोड़ा अलग डिजाइन देंगे। इसमें आपकी बुक के अंदर जैसा डिजाइन दिया हो ऐसा डिजाइन देना ऐसा ज़रूरी नहीं है। समझ में आया? आप अपने हिसाब से आपको जैसा अच्छा लगा है वैसे आप डिजाइन कर सकते हो। आपको जैसे अच्छा लगे वैसे डिजाइन कर सकते हो। हर एक पार्ट आपको अलग-अलग कट करना है। और हाँ, ये कट करने में ध्यान रखना है कि कहीं आपके फिंगर या कहीं पर लग ना जाए। समझ में आया? समझ में आ गया ना सबको बेटा? गुड। देखो यहाँ पर मैंने ये एक डिजाइन बना कर रखा है रेडी। एक दूसरा भी डिजाइन बना देते हैं अभी। दूसरा डिजाइन बनाए ना, आपकी बुक में जो डिजाइन दिया हुआ है वैसा भी आप बना सकते हो। अगर नहीं आता है ऐसा और थोड़ा सा अलग होता है तो चलेगा, ठीक है। आप जैसा चाहो वैसा इसके अंदर से डिजाइन आप कर सकते हो बेटा। समझ में आ रहा है ना आप सबको? गुड। लास्ट में लास्ट बेंचेस दिख रहा है सबको अच्छे से? अच्छे से दिख रहा है बेटा? गुड। जैसे आपको हर एक पार्ट कट करना है, अच्छे से डिजाइन बनाना है। कट हो जाने के बाद आपको कलर यूज करना है, कोई भी कलर। यहाँ पर सिर्फ वन कलर का डिजाइन दिया गया है। ये जो ब्लॉक प्रिंटिंग है यहाँ पर वन कलर का दिया हुआ है। आप चाहो तो टू कलर का यूज कर सकते हो। समझ में आया? सबसे पहले कौन सा कलर यूज करेंगे हम? रेड यूज करें? ठीक है, चलो रेड कलर लेंगे।
और आपके पास जो ब्रश है ब्रश है ना आपके पास? गुड। तो वो ब्रश का यूज़ करना है। ब्रश से आपको एक ब्लॉक के ऊपर पहले रेड कलर लगाना है। कौन सा कलर लगाना है? ये सिर्फ हम वन कलर का बना रहे हैं, बराबर है? सिर्फ वन कलर का। देखो यहाँ पर मैंने कलर लगा दिया, दिख रहा है आप सबको? गुड। अभी यहाँ पर आपको सिर्फ उसके ऊपर प्रेस करना है और ले लेना है। प्रेस करो और ले लो। दिख रहा है आपको डिजाइन? कैसा लग रहा है डिजाइन? अच्छा लग रहा है ना? अच्छा लग रहा है डिजाइन आपको? हाँ। तो वैसे ही दूसरी डिजाइन अगर आपको बनानी है, यहाँ पर हमने सिर्फ वन कलर यूज किया है। कितने कलर? वन कलर यूज किया ना हमने। कलर कैसे लगाना है देखो, ब्रश में कलर लेना है और ऐसे पोटैटो के ऊपर जहाँ पर हमने पैटर्न बनाया उसके ऊपर लगा देना है। अंदर अगर चला जाता है तो प्रॉब्लम नहीं है बेटा, ठीक है, फिर भी प्रिंट अच्छा ही बनेगा। अब देखो यहाँ पर हम डिजाइन बना रहे हैं, वन टू। अगर कलर थोड़ा कम पड़ रहा है तो वापस दूसरी बार लगाना है। एक बार कलर लगाने के बाद दो बार आप प्रिंट कर सकते हो। तीसरी बार अगर आप प्रिंट करोगे थोड़ा सा लाइट हो जाएगा, इसलिए ध्यान रखना है, दो बार प्रिंट करो, तीसरी बार वापस कलर लगा देना है आपको। समझ में आ गया सबको? अंडरस्टैंड? Very good. एक बार लगा दिया तो फिर वापस ले लेना, फिर दूसरी बार जब आप लगाना है तो फिर से कलर यूज करना है, डिफरेंट कलर। समझ में आ गया? अब दूसरा पैटर्न बनाते हैं। दूसरे पैटर्न के लिए हमें यूज करना है ब्लू कलर यूज करते हैं। चलो तो ब्लू कलर लेना है, रेड कलर को हम वापस क्लीन कर देते हैं। ब्रश को आपको साफ करना पड़ेगा बेटा, याद रखना। ब्रश पूरा क्लीन करो, उसके अंदर से जितना भी रेड कलर सब चला जाना चाहिए। उसके बाद आपको ब्लू कलर का यूज करना है। ये लो ब्लू कलर लिया और जहाँ पर आपका प्रिंट किया है, आपने जहाँ पर पैटर्न बनाया उसके ऊपर ब्लू कलर लगा देना है पोटैटो के ऊपर। समझ में आ रहा है सबको? समझ में आ रहा है कि ऊपर से जा रहा है बेटा? अंडरस्टैंड? गुड। ये लो, कैसा लग रहा है डिजाइन आपको? दिख रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? ये हुआ वन कलर का। अब दूसरा कलर आपको यूज करना है, तो कैसे यूज करेंगे देखो, ये आधे में हमने लगाया, कौन सा कलर लगाया?
ब्लैक नहीं है बेटा, ब्लू कलर लगाया। कौन सा कलर? हाँ, और आधे पार्ट में हमें लगाना है रेड लगा देते हैं, ठीक है। हमारे पास रेड कलर अभी है, यहाँ पर रेड कलर लगा दिया। अब देखो ये टू कलर का जो प्रिंट है वो कैसा दिख रहा है, ये लो, दिख रहा है? कैसा लग रहा है प्रिंट? हाँ, तो ये हुआ रेड और ब्लू कलर का प्रिंट। अगर आप चाहो तो इसके अंदर येलो कलर भी मिक्स कर सकते हो, कोई भी कलर आप यूज करो, आपको कैसे अच्छा लग रहा है। टू कलर, थ्री कलर का मिक्सिंग कर सकते हो, फोर कलर का भी मिक्सिंग कर सकते हो, ठीक है। आपको खुद सोचना है कि मुझे कितने कलर का मिक्सिंग करना है। समझ में आ गया आप सबको? अंडरस्टैंड? सबको समझ में आया ना? ये लो, हमने येलो कलर यूज किया, एक में रेड कलर यूज किया है और तीसरे में यूज करेंगे ब्लू कलर, ठीक है। ब्लू, रेड और येलो। अब यहाँ पर वापस हम प्रिंट करेंगे। कैसा लग रहा है प्रिंट? आप सबको क्लियरली समझ में आया बेटा? लास्ट में सबको अच्छे से समझ में आ गया? गुड। तो ये जो पेज नंबर 35 पर जो ब्लॉक प्रिंट, ठीक है, वो जो पिक्चर दिया गया वहां पर आपको ये वाला वर्क करना है। सबको आएगा ना अभी? अंडरस्टूड? Very good.